पत्रकारिता से चंद सेवा की शुरुआत करने से लेकर भारत का प्रथानमंद्री बनने तक युग पुरुष अटल बिहारी वाजपई जी का सफर एक आदर्श सफर रहा उन्होंने कभी भारत को समीन का टोपड़ा नहीं माना बल्कि हमेशा भारत को एक जीता जागता राश्ट्र पुरुष माना यूँ तो अटल जी ने अपने जीवन में काफी संघर्शों का सामना किया मगर कभी हार नहीं मानी फिर जाहें इंद्रा गांधी द्वारा लगाई गई एमर्जेंसी में जेल जाना हो या फिर विरोधियों द्वारा सरकार गिराना और तो और अटल जी एक ऐसी शक्सियत थे जिनके कारण 1977 में संयुक्त राश्ट के मंच से पहली बार हिंदी कुँजी थी अपने सेटिहासे भाषण से जहां अटल जी ने पूरे विश्व को वसुधैक कुटमुकम का मंत्र दिया तो वहीं उनका भाषण सुनकर दुनिया भर के नेताओं ने खड़े होकर तालियां बजाते हुए अभिनन्दन किया जिस तरह आज भारत अंतरिक्ष के शेत्र में महाशक्ति बनने की और अग्रसर है ठीक उसी तरह अटल जी ने परमारू शक्ति के शेत्र में भारत को आत्म नर्भर बनाने की दिशा में वोकरन्टू की घूषणा परके हुए पूरे विश्व को चौंका दिया था अभिनंदन होना चाहिए विज्ञानिकों का पून इंजिनियरों का जनोंने पोकरन में जो कुछ हुआ उसे सफलता पूरवग करके दिखाया है वही आताईजी के नित्रचों में साल 1999 में भारतिय जामवाजों ने कारगल युद्ध में पाकिस्तान को हार की धूल चटाते हुए मा भारती का सीना गर्व से चोड़ा कर दिया था आज जो भारतिय जनता पार्टी विश्व की सबसे बड़ी राजनतिक पार्टी के रूप में उखर रही है इसकी भविश्यमानी खुद अटल भिहारी बाजपली में कर दी थी जब वो भाजपा के पहले पार्टीय जख्ष के रूप में नियोक तो हुए थे आज भले ही अटल जी हमारे बीच नहीं है लेकिन उनके विचार उनके शब्द आज भी देश मासियों के मन में जीवन्त है और ऐसे कर्म योगी वा राजनीती अजाद शत्रू भारत रत्न श्री अटल बिहारी बाजपली जी को हमारा कोटी कोटी नमन